और यहाँ तो कुछ दिन पहले में एक न्यूज़ मिली थी कि यहाँ पर शाहरुख खान जी जो हैं यहाँ पर ज़मीन लिए हैं होटल के लिए।
यहाँ पर इंजीनियर और अधिकारी लोग रहते हैं। वहाँ का ये व्यू देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए फोर व्हीलर काफ़ी सारी गाड़ियाँ खड़ी है। यहाँ पर कितना खुदाई की गई, यहीं से मिट्टी निकली है, देख सकते हैं आप लोग।
हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक न्यू ब्लॉग में। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope कि आप लोग बढ़िया होंगे। और मैं इस समय हूँ वाराणसी के राजा तालाब तहसील के गंजारी गांव में, जहां पर वाराणसी cricket stadium का निर्माण कार्य चल रहा है। तो मैं आप लोग को इस ब्लॉग में देने वाला हूँ cricket stadium Varanasi cricket stadium का अपडेट। तो चलिए चलते हैं और ब्लॉग को शुरू करते हैं। तरह से यह स्टेडियम पूरी तरह से भगवान शिव को समर्पित है और यह पूर्वांचल का पहला स्टेडियम है। तो हम सभी लोगों के लिए, पूरे वाराणसी वासियों को या उत्तर प्रदेश के लिए यह बहुत गर्व की बात है। इस क्रिकेट स्टेडियम का निर्माण हो रहा है, जिससे बहुत सारे लोगों को रोज़गार भी मिलेगा। और यहाँ तो कुछ दिन पहले में एक न्यूज़ मिली थी कि यहाँ पर शाहरुख खान जी जो हैं यहाँ पर ज़मीन लिए हैं होटल के लिए। ऐसे बहुत सारे लोग हैं, तो यहाँ पर काफ़ी विकास होने वाला है। चलिए चलते हैं और ब्लॉग को शुरू करते हैं।
और देख सकते हैं बगल में यहाँ से हाईवे गया है और इस साइड में देखिए, और इस स्टेडियम का जो है कि शिलान्यास तेईस सितंबर में को दो हज़ार तेईस को प्रधानमंत्री जी ने किया था। और इस साइड में देख सकते हैं आप लोग खुदाई भी की गई है और बोर्ड भी लिखा बोर्ड भी लगा है, उस पर लिखा गया है खतरा गहरी खुदाई L N T construction B C S project Ganjari Varanasi. और एक क्रेन का है, कुछ अपना माल बनाने के लिए लगाया जाएगा। एक इस साइड में देख सकते हैं और इधर एक ट्रक पे है, अभी काम चल रहा है। और इस साइड भी भैया से मैंने पूछा है, एक तो यहाँ पे जो काम कर रहे हैं तो बताया है कि इधर इस साइड में प्लेटफॉर्म बन रहा है और आगे है लैब। मैं आप लोग को पास से भी दिखाऊंगा, ये देख सकते हैं आप। अभी तो परमिशन है, अंदर आ जा रहे हैं हम लोग, भविष्य में हो सकता है कि परमिशन ना मिले, ये देख सकते हैं आप। और इस साइड में वाहनों का जो वेट नहीं किया जाता है, माल लिए रहते हैं, उसके बाद तो ये बनाया जाता है, तो वहीं यहाँ पर ये बनाया गया था, लेकिन यह बताया कि यह फेल हो गया है, इसके बगल में उस साइड में बनाया जा उस साइड में बनाया जा रहा है। चलिए मैं आप लोग को दिखाता हूँ। यहाँ पर मैं पहली बार आया था तो कुछ नहीं हुआ था, यहाँ पर काफ़ी चीज़ें बदल चुकी है। इस साइड में देखिए, अभी ये ट्रेलर से ये आया है क्रेन का गार्ड, बता रहे थे भैया क्रेन का ही कुछ पार्ट है जिसमें जिसका प्रयोग किया जाएगा स्टेडियम के बनाने में। और यहाँ पर ये देखिए भैया लोग यहाँ पर काम करते हैं। और इस साइड में जो ये फेल हो गया है ट्रक का वेट करने के लिए, जो इसमें सामान लदा रहता है उसके लिए, तो उसको इस साइड में अब बनाया जा रहा है। यहाँ पर ये देख सकते हैं, यहाँ पर फाउंडेशन बनाया गया है।
और आगे है वो इंजीनियर और अधिकारियों के रहने के लिए बनाया गया है, तो मैं आप लोग को उस साइड भी दिखाऊंगा। और उधर देखिए पोकलैंड भी है, मैं चलूँगा उस साइड में, पहले आप लोग को इस साइड दिखा देता हूँ, उसके बाद मैं आप लोग को उस साइड का व्यू दिखाऊंगा। और ये सामने देख सकते हैं लैब रूम बनाया गया है, यहाँ पर मटेरियल के साथ जांच की जाएगी। और ये सामने देख सकते हैं उधर वो मशीन लगाई गई है जिसमें कंक्रीट, बालू और सीमेंट मिलाया जाएगा। और इसमें जो सामने देख रहे हैं आप, इसमें सीमेंट पूरा तीनों में भरा जाएगा। और इस साइड में देखिए पहाड़ की तरफ भाई मिट्टी यहाँ इकट्ठा की गई है, खुदाई चल रही है। चलिए मैं आप लोग को पास से दिखा देता हूँ। अभी तो यहाँ पर आने दे रहे हैं लोग, अलाउ है। हाँ, कुछ दिनों के बाद हमको लगता है जब काम थोड़ा तेज़ी से चलेगा तो इधर अलाउ नहीं किया जाएगा, क्योंकि चारों तरफ से बंद कर दिया जाएगा। सेटिंग बना रहे हैं काम करने का। ये देख सकते हैं तीन ठो यहाँ पर रखा गया है। और यहाँ पर देखिए बकरी भी चल रही है, बकरी जो आप सामने देख रहे हैं ये है लेबर कॉलोनी, जिसमें यहाँ पर जो भाई लोग काम करते हैं उनके रहने के लिए वहाँ पे बनाया गया है। और ये देख सकते हैं आप लोग सामने मशीन, ये कंक्रीट, बालू और सीमेंट को मिलाने वाली मशीन है। और यहाँ पर जो फाउंडेशन देख रहे हैं नीचे, ये देख रहे हैं यहाँ पर जो मशीन रखी गई है इसको भी यहाँ पर अभी सेट किया जाएगा। और वो रूम देख रहे हैं बनाया गया अभी हाल ही में मटेरियल को रखने के लिए। और उधर देख सकते हैं आप लोग ट्रक खड़े हैं। और उस साइड में देखिए जे सी बी, मैं आप लोग को उस साइड का भी, भी दिखाऊंगा। और भाई देख सकते हो यहाँ पर कितना खुदाई की गई, यहीं से मिट्टी निकली है, देख सकते हैं आप लोग, और वहाँ पे इकट्ठा की गई है। और ये देख सकते हैं सामने पोकलैंड है, इससे खुदाई की जा रही है। और इस स्टेडियम को दिसंबर दो हज़ार पच्चीस तक पूरा कर लेना है, इसलिए यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग कितना तेज़ी से काम चल रहा है भाई। दो पोकलैंड लगे हुए हैं, देख सकते हैं आप लोग, दो थे पोकलैंड लगे हुए हैं। और उस साइड में जे सी बी है। और इस स्टेडियम की जो सीढ़ियाँ बैठने के लिए बनाई जाएंगी वो घाट के जैसे जैसे घाट पे जैसे घाट पे सीढ़ियाँ बनाई जाती है उस तरह से इस स्टेडियम की सीढ़ियाँ बनाई जाएंगी। और इसको आप लोग जानते ही हैं लार्सन एंड टुब्रो बना रही है, एल एन टी बना रही है। जैसे कि वहाँ पे देखिए मंदिर भी लार्सन एंड टुब्रो ही बना रही है अयोध्या जी में, श्री राम प्रभु का मंदिर तो बन गया है, अभी बहुत काम बाकी है, तो वो भी काम वहाँ पे कर रहे हैं। देख रहे हैं काफ़ी एरिया में यहाँ पर खुदाई की गई है।
और अभी देखिए चल रहा है, देखिए अभी कितने दिनों तक चलता है। और इस साइड में जो इंजीनियर और अधिकारी लोग रहते हैं उसी के जस्ट पीछे या बगल में कह लीजिए यहाँ पर एक खुदाई चल रही है। और यहाँ पर वो देख सकते हैं सामने पानी टंकी बन रही है, वहाँ से उसके बगल जस्ट में आप देख सकते हैं यहाँ पर ये बाउंड्री वाल के लिए गड्ढा खोदा गया है। और यहाँ पर ये भैया लोग हैं, मैंने मैंने आप इन लोगों से बात किया भैया लोग से, तो मुझे यहाँ के बारे में बताया जो इसमें लगाया जा रहा है। और मैं दिखाता हूँ आप लोग को, काफ़ी एरिया में गड्ढा खोदा गया है। और ये देखिए जो इसमें रखा गया है इसको पुटिंग बोलते हैं, देख सकते हैं। और आगे जो इसमें खड़ा किया गया है उसको कॉलम बोलते हैं। चलिए मैं आप लोग को आगे दिखाता हूँ। और इस साइड में देख सकते हैं किसानों के खेत हैं, एकदम लास्ट तक बनाया जा रहा है। भविष्य में इसको बढ़ाया बढ़ाया भी जा सकता है, क्योंकि जो बैठने की क्षमता है यहाँ पर दर्शकों की तीस हज़ार है, जिसे भविष्य में साठ हज़ार कर दिया जाएगा। ये देख सकते हैं लगभग हर गड्ढे में जो पुटिंग जिसको बोला जाता है, इसी में कॉलम को फिक्स किया जाता है। लगभग हर गड्ढे में इधर लगा दिया गया है, ये देख सकते हैं। ये देख सकते हैं आप लोग पुटिंग है और ये है कॉलम। कॉलम को पुटिंग में डाल दिया गया है, जिससे आपको देखिए छड़ नहीं दिखाई दे रहा होगा। और इसमें अभी यहाँ पर भी कॉलम डाल दिया जाएगा और बीच में फर्मा एक बड़ा सा होता है घेरा के बनाने के लिए, जो कि सीमेंट बालू को बना होता है, उसको इसमें डाल दिया जाएगा। ये पूरा तरह से बाउंड्री तैयार हो जाएगी। ये देख सकते हैं अभी यार कॉलम लगना बाकी है, पुटिंग डाल दिया गया है। वहाँ से मशीन में जो बनाने वाली है वहाँ से बन कर आ रहा है, ये देख सकते हैं। और जहाँ से बन कर आ रहा है सामने देख सकते हैं वहाँ पे वो मशीन आप लोग देख सकते हैं, ठीक जहाँ पर इंजीनियर और अधिकारी लोग रहते हैं उसी के पीछे इसका मटेरियल तैयार किया जा रहा है। देख रहे हैं काफ़ी एरिया लगभग इकतीस लगभग इकतीस एकड़ में इस स्टेडियम को बनाया जा रहा है, तो आप लोग समझ सकते हैं। चलिए मैं उधर देखता हूँ, अगर थोड़ा पास से दिखाने की कोशिश करता हूँ आप लोगों को। और यहाँ देख सकते हैं पुटिंग बना करके तैयार करके रखा गया। और ये सामने देख सकते हैं बाउंड्री वॉल की तरह यहाँ पर ये बनाया गया है, इसी तरह बनकर वहाँ पर तैयार किया जाएगा। और इस सामने आप लोग वो देखिए वो मशीन है, और इस साइड में देख ही रहे हैं आप लोग काम चल रहा है। ट्रांसफार्मर भी लगा दिया गया है और देखिए इसमें कनेक्शन करना बाकी है। और ये पूरा गया आपका जहाँ पर इंजीनियर और अधिकारियों के रह मतलब काम करने के लिए स्थान बनाया गया है। देख रहे हैं पूरा वहाँ तक ही खंभा गया है, आगे तक वहाँ तक।
जब आप जाएंगे इधर लेबर कॉलोनी के साइड में, तो उसी साइड में बनाया गया है, ऐसे देख सकते हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, ये देखिए जो यहाँ पर लेबर कॉलोनी बनाई गई है, ये सामने देख सकते हैं। और उसके बगल में जस्ट वहाँ पर लैट्रिन बाथरूम बनाया गया है नहाने के लिए और फ्रेश होने के लिए। और इस साइड में देखिए अभी काम चल रहा है। और इस साइड में है देखिए किचन, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी सारे लोग काम कर रहे हैं, लगभग दो ढाई दो ढाई हज़ार लोग, तो इसलिए उनके रहने खाने के लिए व्यवस्था की गई है। चलिए चलते हैं अब आगे। और आप लोग देख सकते हैं इस साइड में पूरा यहाँ तक गड्ढा खोद दिया गया है पूरी चारों तरफ से, देख सकते हैं आप लोग। इसमें पुटिंग, कॉलम और फार्मा लगा करके इसको पूरा पैक कर दिया जाएगा इस साइड में। और इस साइड में देखिए यहाँ पर पानी टंकी का निर्माण कार्य चल रहा है, जो लगभग मान लीजिए सत्तर परसेंट या साठ परसेंट काम पूरा हो गया है पानी टंकी का। और ये देखिए पूरा यहाँ से व्यू।
और ये देख सकते हैं जहाँ पर इंजीनियर और अधिकारी लोग रहते हैं वहाँ का ये व्यू देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए फोर व्हीलर काफ़ी सारी गाड़ियाँ खड़ी है। और इस साइड में देखिए मेन ऑफिस है, देखिए उसमें लोग इंजीनियर लोग रहते हैं जो यहाँ पर काम कराने वाला। और इस साइड में देखिए इधर भी बहुत सारे यहाँ पर सरिया छड़ बोल सकते हैं रखी गई है। और एक देखिए उसका गेट बनाया गया है। अब देखिए मेन गेट किस साइड बनता है और यहाँ से पूरा ये व्यू देख सकते हैं आप लोग। और ये देखिए
तो फ्रेंड्स यहाँ पर हर जगह लोग मना कर रहे हैं वीडियो और फ़ोटो के लिए कि आप अंदर से नहीं बना सकते हैं, बाहर से बना सकते हैं। मगर आप लोगों के लिए मैंने कोशिश किया अंदर का भी मैं अंदर का व्यू मैं आप लोग को दिखाया। तो फ्रेंड्स ये ब्लॉग आप लोग को कैसा लगा अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आपको जिससे आपको इसी तरह की वीडियो मिलती रहे। तो फ्रेंड्स इस ब्लॉग को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं एक नए ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद, हर हर महादेव।